तोरी की सबजी बनाने जा रहे हूं इसके लिए मैंने याँ पर तीन मीडियम साइज की तोरी लिए और इसको छिलकर इस तरह से खाट कर रखा हुआ है मैंने इनको दो रखा है अच्छे से वेजेटेबल्स को दो प्याज लिए और थोड़ा साद रख है आप चाहा तो इसमे इनको मैंने मिक्सी में इसका पेस्ट बनाया हुआ है तो यह सबजी जो बनाना बहुत ही इसी है सिंपल है टेस्टी और हेल्थी भी है और उतना ही स्वाधिस्ट भी बनती है तो चलिए इसको ट्राइ करते हैं इसे बनाते है दो टेबल स्पून ओल याए यहाँ पर मैंने अब यहाँ पर मैं इसमें टेटा डागा और दो फटो प्याज ताली है शाथ में अज रग लिया आपका लाशन भी अज कर सकते हैं इसलिए हलका ब्राउन होने तक यहाँ पर पकाऊंगी इनको एक सीटी लगा कर पका लोंगी इस जो प्याज अच्छक मैंने पकाया है यह हलका ब्राउन हो गया तो अभी यहाँ पर मैं इसमें टमाटर एड करने वारी हूं यहाँ पर जो मैंने टमाटर का बेस्ट रफ ख़वा था तो मैं मूल यहाँ पर दालने वारी हुआ हल्दी मिर्ची करम सामा और थोड़ा नमक एड़ कर दी आप अपने टेस्ट के मिर्ची के ररी है यहाँ डाल सकते हुए उसमें और अभी दम पकाने वारी हूं पर लएक हलिने रिल्ची बिसमें डालदी यह जेरुड़ाा पर में से टाल लोड़कर में जिसमें की मैनी हा ओरी यहां पर मैंने हरी मिर्ची आइट कर दी इसे में 2-3 गिनर तक पुताने वाले हूँ यह जो है तोरी को कुकर में डाल दिया है तो मैं अभी यहां पर इसको एक या दो सीटी ओर लगवाने वाली हूँ के बाद हम इसे सर्व करेंगे इसे हमारी तोरी की गरम-गरम सब्जी बिल्कुल डड़ी हो गई है बनकर मैंने इसमें थुड़ा सा देनिया डाला है तो आप इसे चाय तो रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं या इसे सूप की तरह भी आप इसको ले सकते हैं बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में भी इसका बड़ा मजाता है वोटी के साथ वह टेस्टी लगती है और आप इसी भी तरसे से सर्व कर सकते हो कहने के लिए तोरी है लेकिन यह सबजी बहुत ही स्वादिस्टी और टेस्टी बनती है तो प्लीज आप इस तरह से जुरूर ट्राइ कीजिए बीज़ आपके लिए लगट शेर शबस्क्राइब ते जिए तैंक यू